कॉलकॉम के लेटिस्ट और फ्लाक्षट प्रोसेसर स्नापड़न 865 के अनौंस्मेंट हो चुकी है और अगले साल ये प्रोसेसर आपको वान प्लस एट और S11 सहित कई सारे टॉप नौट स्मार्ट फोन्स में देखने को मिलेगा ऐसे में आप जाना चाहेंगे कि ये प्रोसेसर कैसा है और इसके बेंच्मार्क स्कोर क्या है खालां कि अभी ये प्रोसेसर फिलाल किसी कमर्शल यूनेट में नहीं आया लेकिन जहां ये प्रोसेसर अनौंस किया गया था वहां मेरे कलीक निताages रस्तोगी मौझूद थे और हुआँ उस उवेट पर एक 865 चिपटनेट वाले प्रोड़टाइब डिवाईस पे कुछ फाइनल बेंचमार्क स्कोर है यानि पांच लाख 15,094 अगर हम इसको कॉलकॉम के अभी कुछ समय पहले लॉंच हुए 855 प्लस चिपसेट से मेजर करेंगे तो उसकी तुलना में लगभग एक लग जादा जी हां आप देख सकते हैं कि यहां पर इस साइट मेंने कॉलकॉम स्नापटंग 855 प्लस चिपसेट वाले स्मार्टफून का बेंचमार्क स्कोर लगाया है जो की था 4,67,275 अब अब एक बेंचमार्क स्कोर देखने की बाद बारी आती गीक बेंच 5 का स्कोर देखने की त्यूटी वह भी एक बहुत बड़ा बेंचमार्क अगर आप देखिएंगे तो सिंगल कोर स्कोर इसका है 918 और अगर आप मल्टी कोर स्कोर देखिएंगे तो वो है 3433 जानी 865 चिपसेट का ये स्कोर है अब अगर हम यही स्कोर 855 प्लस चिपसेट में देखिएंगे तो आपको अच्छा कासा डiferen्स देखने को मिल जाएगा सिंगल कोर पे 855 प्लस चिपशट में 636 आता है और मल्टी कोर में उसका स्कोर है 2089 अंतनम ने GFX बेंचमार्क स्कोर रन किया और 855 प्लस के मुकाबले ये भी काफी बहतरीन रहा हमने जो बेसिक स्टैनर्ड कॉंटेंट होता है मारा उसके मुकाबले जब इसे कंपेर किया तो ये काफी आगे निकला आप देखते हैं कि 1440P Manhattan 3.1.1 ऑफ स्क्रीम पर इसका स्कोर रहा 3168 फ्रेम्स पर सेकंड जबकि अगर हम यही सेम स्कोर 855 प्लस में देखेंगे तो आपको उसमें मिलता है 2768 फ्रेम्स पर सेकंड बहुत ज़दा अंतर तो नहीं है लेकिन यहाँ पर हमें इस प्रोसेसर की दाद देनी पड़ीगी कि आने वले समय में दुसरे स्मार्टफोन को कड़ी चुनाती देने वाला है अब आपने इन सारे बेंचमार्क स्कोर्स को देख लिया हानकि यह जो बेंचमार्क स्कोर्ट थे यह प्रोटाइब डिवाइस पर रन किये गए थे हाँ जब नया और फाइनल फोन आएगा तब बेंचमार्क स्कोर्ट थोड़े से अलग जरूर होंगे लेकिन इसके आसपास ही होंगे चाहे वो सामसंग का डिवाइस हो या फिर वाइंपलस का यहाँ पर एक चीज़ आप जरूर कहेंगे कि यह प्रोसेसर मिडिया टेक के नए 5G चिपसेट की तुलना में कहां पर ठेरता है तो परशानमत हो यह बहुत जल्द हम इस पर भी एक वीडियो बनाने वाले है पर एनिवे यह वीडियो आपको ऐसा लगा तो इस कॉनमाक्स मुझे लिखके बताए और हमेशा अग तेरा अगर यह आपको पसंद आया तो लाइक करे शेयर करे और हमाज चनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूले अंटिल देन इस इस केशव खेरा साइनिग ओफ